वेलकम बैक तो दी चैनल और आज 5 दिन है और सबकी एनरजी लेवल थोड़ा थोड़ा कम हो गया है अगर आप लोगो को नुबरा वेली और पंगॉंग लेग की वीडियो दिखने है तो लिंक विल इन डिस्क्रिप्शन और आज हम लोग जा रहे हैं लेगी साइट सेनिंग करने के लिए तो सील कैसा लग रहा है तो मैं आज मजा आएगा नहीं आएगा अज बहुत मजा आने माला लही के अंदर ही कल तक तो हाई अट्रिटूट की वज़े से बहुत जादा थी बटाश लेही में फिर थोड़ा रिलेक्स है तो आज काफी मजा आने वाला है इस वीडियो में स्याचिन के हैं स्याचिन में कैसे उता देक्ति बाई लेंड कारिगल का रेंज दिख्के हो रहा है वार अप्सान के रविजर्ण की तो सब्सक्राइब की तो आज शीज़ा विशा सा इस तो वार रवार्द अपिज़ा तो कुछ अज़ा था का लोग संटिके तो बाई जब टाइन अज़ा थाटी तो अज़ा सबस्क्राइम सुनक्राइम् प्रोड बंद गर दिया उने गाडी पूरी यहां पे एक बॉक्स बनाया हुगा उन्हों ने उस बॉक्स पर आपनी गाडी पार कर देते हो तो गाड़ी अपने आप पीछी कि तरफ लिए जब कि पीछी कि तरफ चड़ाई है और साधी हमें एक एडिवी राइट भी आपक ट तो गाइस मेंनिटिक हिल्स के बाद हम लोग एक बहुती सुन्दर दो नदियों के संगम में पहुचे जहां पे सिंदु नदी और जासकर नदी मिलके इंडस नदी बन जाती है और यहीं इंडस नदी कारगिल होते हुए पाकिस्तान की तरफ निकल जाती है और साथी मैं यहा किया जाता है जब यह नदी पुरी बरफ से जम जाती है इसे चदर ट्रैक बोलते हैं हाला कि वो ट्रैक यहां से कई किलोमेटर आगे से होता है बहुत सारे तूरिस यहां पर आयो है बहुती पीसफुल प्लेस है आप यहां पर आके एक अच्छा क्वालिटी टाम स्पेंड कर सकते हैं बट यहां पर थंड काफी जाता है तो बी प्रपैर्ट इस मेंगनेटिक हिल बाले रस्ते में एक गुरुद्वारा पड़ता है गुरुद्वारा स्री पत्थर साहिब आप जाहो तो गुरुद्वारा विजिट कर सकते हो अंदर फोटोग्रफी और कैमरा बगर जाल आओट नहीं है तो गुरुद्वारा बना है उसके पिछे कहानी है कहानी है कि जब गुरु नानक जी यहां पर आए हुए थे तो यहां पर लोग काफी परसान थे किसी एक राक्षस की विजए से जो उन्हें परसान करता था तो उनको उससे चुटकारा दिलाने के लि एक जालाबस सानली से पत्र हुए पत्तर नानक जी टक्राया तो वह मौम बन गया और वहू पत्थर कि और अकर्ण के फो जब तो नानक जी आपक तखोल के इस जहन नहीं वा राक्षस ने घुखा के उसके पत्थर के ओपर अपर पाह उ उससे दबाने के लिए पाऊ मिए तो उस राक्सस को पता लगा, Guru Nanak Ji भगवान के भेज़ेवे एक अवतार है, तो ऐसे करके फिर राक्सस एक सही रहा में निकल गया, Guru Ji ने उसको अपतेश दिया और एक सही रहा में निकल गया, तो यह काफी अच्छी स्टोरी और अंदर जाके एक अलग अरूमा भी है, आप जाहोगे तो काफी अच्छा महर रहता है, Guru Dwarai के ऐसा और अभी हम जा रहे हैं यहां से सीथे ले पैलेश So guys, वहां से अभी हम लोग पहुच गए ले पैलेश, वहां से यहां तक थोड़ा सा दूर है, मैंने एक चपकी में निकाती मस्त वाली So guys, basically, यहां पर अभी लाइट है तो काफी अंदेर है अंदर, फोड के अंदर, यहां पर लकडी का काम आपको देखने को मिलेगा, काफी अच्छी निकासिया हो गए हैं अर ऐसा कुछ खास है के लिए के अंदर बस बहुत सारे रूम्स बने हुए है और हर एक जगह पर बालकनी है, बालकनी से सिटी का व्यू है अच्छा यह जो फोड है इसमें लेह के जो पहले किंग थे वह राते थे और यह जो है नाइन्थ लेवल तक के फोड बना हुआ है अगर आपको देख रहा होगा यह इस तरह से किला बना हुआ है नाइन्थ लेवल तक और अभी हम फिर्फ लेवल पर है अगर बेसिकली लाइट वगेरा बतानी क्यों ने बन करेवी है दूर नूर तक शारी चीजे दिख रही है इस फोड के अंदर कुछ जादा कुछ खास दिखने क्ले नहीं है यहां रूफट पर आकर वर्थ है व्यूवाइस अगर आपको फोटोग्राफ वगेरा क्लिक करना है यहां से आपको इसके उपर चलने के लिए सूज वगेरा उतारने होते हैं और सूज उतार के आप इसके सेर्कल में राउंड लगा सकते हैं वो काफी अच्छी जिगह है और यहां से जो व्यू आरा है वो भी इल्टीमेट है संतिस्टुका अर वहां पे बहुत जाधा तीज हवाय चल एथी थंड केड़ी पड़ तो वहांपे व्लॉगिं नहीं पाये जादा और अभी हम ने निकाल ली ठंड बढ़ गई है अभी हम जा रहे हैं तुर अबना होटल देखने के लिए विकास हम जब सुबह निकले दो चेकाउट कर निकले दे होटल पहुच के समान फेकिंग है उसके बाद जाएंगे लोकल एक्स्प्लोर करने के लिए तो ओफट किशे वर देखते हैं क्या चीजाय को ख़रीच सकते यहां से और मैं आप तो लोग को दिखाऊँगा कई कि क्या कि शॉपंग आप यहां प्ना आप से कर सकते हूं और इसके बाद हम यहां से डिनर कर के निकलेंगे कल T जाते हैं हाला कि हम लोगों ने वह स्किप कर दिया है विकॉस टाइम यह बहुत जादा हो गया ठंड भी बढ़ गई है और प्लस वह एक बहुती अलग रूट में पढ़ता है और उसके लिए हमारे जो कप्तान साव है ड्राइवर साव है वर ने कि एक दिन और एक्स्टा मिल जाएंगे बहुत सार आइटम्स अवेलिबल हैं आपर और बाकी सीजन एंड में आने का फायदा होता है कि एंड सीजन सेल आपको मिल जाती है और चीजे बहुत सश्ती मिलती है हमने भी कुछ-कुछ आइटम्स खरीड लिया है अलड़ी यह एरिपोर्ट की रस्ते में एक रेस्टोन पढ़ता है न्यू सालिमार रेस्टोन वहाँ पे हम नमकीन चाही पी रहे है जो कि हांकी फेमस चाही है अगर आप लद्दक आते हो तो आपको जरूर यह पीनी चाहिए ले मेजब्य आते हो नमकीन चाही के साथ ब्रेड कैता बटर रोटी तो आज हम थोड़ा लोकल ट्राई कर रहे हैं उसके वार हमारी फ्लाइट है तो आप लोगों कैसा लगा है ट्रिप कुछ भी अगर आपकी क्वेरीज है तो प्लीस कॉमेंट डाउन ब्लोग नहीं है बसका नहीं है यह वाली चाही बसकी नहीं है तो गाइस हम नमकीन चाही हमारे बसकी हुई है तो अब हम लोग पहुच गए और दुबारा चाही पी है और अभी हम लोग पहुच गे एरपोट और आपको इस चीज बताने ती अगर आप लोग बिना बुकिंग के आ रहे है तो आप डारेट एरपोट आ सकते है यहां से शेर्ड टेक् टीक्सी बुक ररी तो 800-900 करीब ना 800-900 करीब में आप वोडी टैक्सी बुक कर सकते है और इसी के साथ इस वीडियो को यह पर हैंड करते हैं सो काईस अगर आप लोग को बासंदा है तो बीडियो को लाइक करना ना भूलें अगर इस चैनल में नहीं है तो चैनल को सब्क्र प्लीज या सजेशन्स हैं प्लीज कॉमेंट डाउन बिलोह थैंक यू सो मच फर वाचिंग सी सून बिलोह नहाँ ठाहिं थैंक यू स्टचर फवाचिंग यू सुन झाल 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 झाल